ना उसने कभी कुछ कहा ना मैंने, ना उसने कभी कुछ कहा ना मैंने, ना उसने कभी मुड के देखा ना मैंने, ना उसने कभी मुड के देखा ना मैंने, पर आज भी इतने सालो बार कोई पुछता है मुझसे कि तुम लिखती किस के लिए हूँ, पर आज भी इतने सालो बार कोई कुछता है ऑसे कि तुम लिखती किसके लिए हो किसंसे मुझे हुमेशा उनकी आखालर्ति。 मुझे आज भी याद है वो शाम जब तुमने कहा था आरो में तुमारे पास . वो शाम वो वक्त वो घढ़ी जब तुमने इस तरीके से मुझे बात बताई थी वो शाम, वो वक्त, वो खड़ी, जब तुमने मुझे इस तरीके से बताई थी, तुम्हें शायद अन्राजा भी है, मेरी खुशी का, मैं कितना खिलखिला नहीं हसी, कि मेरी इन बातों को सुनना, सुनकर हसना, और एक थीमे से अवाज में, अमनी दिल के भारी अवाज में, आखे बन करके तुमसे पुशना क्या सच में? मेरा तेरी इन बातों को सुनना सुनतर हसना और इक भरे हुए दिल में एक लंडी सी सास लेकर आखे बंद करको कुछना क्या सच में वो अलमारी मेरे कपड़ों वाली जो लावारी से हो चुकी थी हस रहती मुझे ये भी आग्या था कि मुझे रंग कौन से प्यारे मैं ये पहनो या वो पहनो कुछ उल्जन सी थी मुझे मैं ये पहनो या वो पहनो कुछ उल्जन सी थी मुझे फिर फिर क्या वो आई थंदी से रूहानी से शाम फिर फिर आई वो थंदी से रूहानी साम तुम दमे पाउं पिछे से कुछ यू आए मेरे तुम दमे पाउं पि मेरा अपनी जुल्फों को अपनी गालों से फिसलने देना ताकि तू आया और अपने हाथों से उसे पीछे कर सके तुम्हें दिखाये थे मेने अपने बच्पन की सारी तस्वीरे जिसे देखकर मैं आज भी अपना बच्पन होती हुआ तुम्हें बताये थे मेने अपनी सारी बाते ही यह कहगर कि आज तर किसी को नहीं बताया यू वक्त तर वक्त तेरा यू मेरी हाथों को चुबना और ये जटाना की हाँ मैं तुम्हारे साथ कि हाँ मैं तुम्हारे पास युँ मेरा हाथों में तेरा हाथो किया शड़क पाया, कुछ उनकी मजबूरियां और कुछ हमारी कश्मकर्ष बस इही कुछ चेज़ों के वज़ा से हमें रिष्टा क्यों कर दिये हुए